नमस्कार फ़र्ष्ट प्यार जारखंड देख रहे हैं आप मैं हूँ आपकी साथ पूज्या इस वक्ती बड़ी खबर जो है जारखंड से निकल कर सामने आ रही है। पुर्वा सीयम हेमंत सोरेन के देल से बाहर आते ही जो है जारखंड के सियासत काफी गर्माई हुई है आज जो है जारखंड के सीयम अवास पर हैंडिया गटवंदन के निताओं की बैठक हो रही है बिदायक और मंत्रियों को मीटिंग में बुलाया गया है खबर है कि जारखंड में लिश्यम की जगह है मनत सोरेन के मुख्य मंतरी ही बन सकते हैं आपको बता देगी आज इन बैठक को लेकर कई लिहाजजे से बैठक काफी महत्वन माना जा रहा है इनमें सियम हाउस पर बिधायकों और मंत्रियों के साथ साथ कॉंग्रिस के जारकांड प्रभारी, गुलाम अहमद नीर भी शामिल हुए हैं, सियम चंपई सोरेन के कई कारेक्रम जो है अस्थागित कर दिये गये हैं और सभी कारेक्रम को अगली सूचना तक जो है अस्थागि किये थे और आदे घंटे तक जो है दोनों निताओं के बीच बात चित हुई है थी अगर क्या बात चित हुई यह तो निकल कर सामने नहीं आई इसके बाद कॉंग्रिस के प्रदेश अध्यक्ष राजे श्ठाकों ने भी चंपई सोरन से उनकी आवास पर जाकर मुलाकात की मुलाकातों की बाद जो है आज होने वाली मीटिंग जो है बहुत महत्यपोन मारा जा रहा है विधायकों की मौजूगी में कहा जा रहा है कि कोई बड़ा फैसला लिया जा सकता है इंडिया गटबंदन की पार्टी के तरप से अभी अधिकारिक इसके बारे में बयान तो न आई गई है और नॉर्मली सी बात है लेकिन अभी सियाम के स्तिफा देने न देने के अभी कोई बात को लेकर जो है अधिकारिक इसकी पूश्टिक नहीं की गई है लेकिन इतना जरूर कहा जा रहा है कि चंपई सोरेन जो है हो सकता है इसकते हैं और उनके जगह पर चंपई सोरन जो है सियम बने है उन्हें अपने कारेकराल में जारखंट को बहुत अच्छी तरहसे संभाला आए लेकिन अब जो है उनके स्तिफा देने की घड़ी जो है अब धीरे-धीरे नजदीक आती जा रही है क्योकि अब जारखंट के सीम का चेहरा जो है बदल सकता ह से जीम ह्ुघ कापी चत्राएंगे अचान बनें बने लिख से रह रिखनगे लुद है बढ़ से नहीं प्रहाल रही बिण हो जोई ब्रहाले वब देखते रहे हैं फ़र्ष्ट वार जाड़ खन पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों ये लो मुझ मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतला ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डबा ला है अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहाँ अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डबा अलग से लाया हूँ अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सब अड़े अब क्यों मूमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined